अधिक मास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आपाए अधिक मास की अमावस्या जब अधिक मास और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो किड़ लीवर जैसा रोग हो सरीर मैस्वर आश्षी वह पड़ principio केसी भी प्लिप कैसी बहुत जितना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उतसे चादा तुख तम्यंति और राज अनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर-दर भटका साप दस लिया सरीर बेकार हो गया सडड़ा रहा काला पढ़ गया पत्नी की बाप की साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चली बेभू चले गया। भाई ने सब पूछोड़ा कर रखिया। सरीर में पेकार है। सरीर में काला हुआ हुआ है। सरीर में कि नांके foldal भी पकार हुआ। अब उसके ध्यान पे पत्नी तम्यंती ने कहा है पत्नी कह रही है पत्नी तम्यंती कह रही है शिव की अराधना करते हैं दोनों चलों और दम्यंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेट कर संकर के अराधना का इकनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना अब फिर निवे दंग करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जम के बोलो जरा एक लोटा पर सावन कि रिव करेंगे में तो लोटा हो दर से चलो तो लोटे के ऊपर लोटा हो डवल कब मंजील डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जिन्दकी के सुपर डवल कर देगा पता ही नहीं खड़ाए पता नहीं चलिए और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में देहली पर चड़ने से पहले तो हांग में कलशो और शिव का मूल इस्मरण श्री शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महादेव को धार चड़ाए तो यहाज तो दमयंती और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम ने पड़ा कि सालो निकल गया निकलते निकलते इनको ने मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 धी म्लमाज पर स मैंने निकल्द आवाहा एधर सवान लग रहा था निदे पढ़ गए और दूसरे धिन दपावन के 15 दिनपटैने शिव के दिन पढ़ना थे और शास्तर करता है सुवाओा आवन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन 33 को टी देवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पूंद लिए पूरा पूंद है तो वहाँ पर अमा आवस्या भूंदिमा को नोग बंदा रहा है उसका कारण वहां ने कहा कुछ खिला दो उसका मूँ छुटा कर दो आखिर कारण के वल एक श्यू महापुराण की कथा कर रही है अमावस्या अधिक मास के 30 दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिश चलू सावन बापिश चलू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा मेरी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दो सो पान्सो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का वापिस सुमद्यका प्रारम का दिन वापिस हो जाता है जब अधिकमास फिराम हो गांगा सावं वापिस चालू अरौगा चाथे लुटाते हैं स Foundation or उस दिन अगर एक ऐनेर का भूल शंतर बगवार पर चड़ जाता है तो तो जुदगी सारा बन्नार पावा पर जाना एक पुष्प कनेर देखा है पंच पुष्पशु महाँ पुराण की कठाबाची है पहले उसमें कनेर के फूल का विदर्शन करा जाता ये रोड के जादातर लोग ये कनेर का जो फूल है पुष्प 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 भूल बस आज राजा नल और तमयंती जा रहे थे उनको फूल नहीं मिले शिप जी को समझतित करने के लिए कोई पुष्प नहीं मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि 33 कोटी देवत अपना भटात रुटाने के लिए तयाद रहें अधिकमास का विराम है और दूसरे दिन बापिस सावन चालू है कम से कम संडे को रखनाता रभीवार को रखनाता तो लोग ज्यादा आते हम ने का में लोकों से मतलब नहीं हमें संजोक से मतलब है जिस दिन पाबा को जल चड़े का करेंश का फूल चड़े वो तिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंदाजा नहीं है। वो तिन कावड यात्रा का जल भरकर हमने सीहर से रखी 10 किलोमेटर यह आपको भी दिवेदाने आज जो जो फिरी हो जो जो के पास समय हो और जिसने जिन्दगी में एक वार कुबरेश्वर बाबा की कावड ना भरी हो वो 16 अगस दिन गुद्वार साइद गुद्वार बढ़ना चाहिए 16 अगस तो को सुबहा नो बजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुबर भेटाने को 10 किलोमेटर पूर्सी और 10 किलोमेटर की दूरी बढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए दो हाथ मे सुन्दर या तो तुम कंदे पकावड ले लो या हाथ में ले लो या पॉर्डर ले लो तावर को समय करते हैं एक कनेर का पुष्प लिल से जो ये दमयंती और नल्की कथा करेंगे भूलवश पूलवश अनायास मालूम नहीं है कि कनेर का पुष्प चड़ देया अब उनक पुष्प समपुख था और उटा कर उस दमयंती अपर पति नल्कों दिया नल्कों पुष्प Hoorg नीचे गिरा तो गिरता हुए पुष्प अशुक सुंदरी वाली जगा पर जाकर डिक गया तब अशुक सुंदरी ने देवा दिद्योम माहडेयों से कहा पिता जी इसमें प पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 31 कोटी देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलकर जब पुन्य दिया नल का सडता हुआ सरीर काला पड़ा सरी रोग से गर्सित शरीर नलका ढीक हो गया और जो भुष्कर ने धन लिया था वो वापिस राजा नलको प्राप्त हो गया फिर संपटावान फिर वे भहवान फिर कीर दीवान हो गया फिर कीरती वान हो गया फिर वे बहुबान हो गया अब या किसने जम क्यों बोलो ज़रा देव दिरेव महादेव खाली ना जाता तोई दर से तुम्हाए अधिकमास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आपाई अधिकमास की अमावस्या जब अधिकमास और सावन का मत्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ग्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोब हो किड़नी लीवर जैसा रोब हो सरीर मैस्वरेसिस हो गया गुटने डाक्टर ने पढ़ दिया बदलना पड़ेंगे कमर दुखर ही हो तकलीप कैसी भी तकलीप कैसी भी जिंदगी का तुख हो कैसा भी कश्ण हो समझना उसको जितना दुख आपकी जिंदगी में नहीं आया होगा उतसे जादा तुख तम्यंति और राज अनल के जीवन में आया राज सी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर बटका साप दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बाप की साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझेगा जिसके पास से पुरी सत्ता चल अरच चले गया ने सब पूछ तोड़ा पर लिया सबीर विकार है सबीर विकार हो ऐसा रहा है तो अब उसके ज्यान के अक्नी तम्यंती ने लिए उसकी तम्यंति कर रहे हैं शिवकी अराधना करते हैं दोनों जो और दमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर शंकर के अराधन के नियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जब के बोलो जड़ा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा तर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो डवल डवल कब मंजीर डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जिन्दगी के सुपर डवल कर देगा पता ही नहीं खड़ाए पता नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हांत में कल शो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव माधियों को धार चड़ाए तो यहाज तो दमयंति और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम ने पड़ा कि सालो निकल गए निकलते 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 इनको ने मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे धीर करते हैं और अदिक मास का पूरा महिना निकला अमावस्या का तिन आ गया और अधिक मास का पढ़ना थे मग οποि कितिन करता हूँ और जानश कोमत भीज technically भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पुन लेटे हैं, पूरा पुन है अच्छा चलो तुम लोग या मेनपूरी में रहते हो तो गिराची जाते हो गोवरदन कुन कौन जाता है, जाते हो आप लोग, आप रखिये तो वहाँ पर अमावस्या फूनिमा को लोग भंडारा चलाते हो, चलाते हैं चलाते हैं, आप लोग तो नहीं गयते हो ना, कहीं कहीं, अमावस्या फूनिमा को भंडारा क्यों चलाते हैं, उसका कारण क्या है, इनने कौन सी कथा सुन रखी कि अमावस्या फूनिमा को भंडार अधिक मास के तीस दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिश चालू स्रावन बापिश चलू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां देते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दो सो पान्सो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दि और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का फूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारबना पर जाता है एक पुष्प पुष्प श्यमाहँ कि और पाजी धित्ष्ट कराया फैश्यथ है उसमें कनेर के फूल का विधर्शन धर्शन कराया तो ये खांदातर लोग ये खाली पुल पीच में लगा सी रिखेता है आज राजा नल और तम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिलें शिप जी को समझ पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला, इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिक मास का विराम है, आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है, इनको नहीं गया था कि 33 को टी देउत अपना भटार कुताने के लिए तयाद रिए, 33 को टी देउत अधिक मास का विराम है, और दूसरे दिन वापिस सामन चालू है, कम से कम संडे को रखना था, रविवार को रखना था, तो लोग ज्यादा आते, बहुसते, हमने का में लोगों से मतलब नहीं, हमें संजोक से मतलब है, जिस दिन बाबा को जल चड़ेगा, कनेर का खूल चड़ेगा, उस दिन बाबा मेरा कुबर भंडारी कितना दे जाएगा, या किसी को नहीं मालो, उस दिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे, और उनको क्या मिलेगा, या अंदाजा नहीं है, उस दिन कावड यात्रा का जल भर कर, हमने सीहर से रखी 10 किलोमेटर, या आप औरे भंडार को 10 किलोमेटर लेंडार, और पर 10 किलोमेटर की दूरी लेंडाती है, खाव़ा का वजन दे को, बच देखे की बाबाब, या वादार को खोल वष, पूलवश अनायास मालूम नहीं है कि कनेर का पुष्प चड़ दया अब उनको पुष्प ना मिला पुष्प ना मिलने पर इनों ने देखा मारगर से जाते जाते इस पुष्प पर ना पच्छी बेट रहा है ना पशू बेट रहा है ना इसको कोई खा रहा है ना कोई चांद रहा है पुष्प रेखा कनेर का पुष्प सम्मूख था चीना और उठाकर उस दमयंती नहीं पर पतिनल को दिया नल ने वो पुष्प देव अदिद्यों महाद्यों को समर्पित दिया पुष्प नीचे गिर गया तो वह गिरता हुआ पुष्प अशोक सुन्दरी बाली जगह पर जाकर टिक गया तब अशोक सुन्दरी ने देवा दिए जो महरे उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिवक्त धिम ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था लिए आज तुम पुन्न दीजिए सब देवतावने मिलका जब पुन्न दिया नलका सड़ता हुआ शरीर काला बड़ा सरी रोग से गर्सित शरीर नलका ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लिया था वो वापिस राजा नलको प्राप्त हो गया फिर संपदावान फिर वेभ हो बान हो गया अब दिया किसमें जम के बोलो जड़ा देव दिरेव महादेव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हाए अधिक मास का महिना वो भी सावन्त संजोग में जान नहीं आप है अधिक मास की हमावस्या जब दिक मास पूर्ण और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन आप इस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो किड़नी लीवर जैसा रोग हो सरीर में सवरेसिस हो गया गुटने डाक्टर ने पढ़ दिया पदलना पड़ेंगे कमर दुखर ही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी जिन्दगी का तुख हो कैसा भी कश्ट हो समझ रहा हुँ जितना दुख आपकी जिन्दगी में नी आया होगा उतसे जादा दुख तम्यंति और राज अनल के जीवन में आया राज इसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर भटका साब दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की पत्ति अड़ी सवयने के बाद भी वाह ने कर्भा कर ती अब समझेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चली गी वेवह चले गया राज चले गया भाई ने सब को छ्ड़ा के रखिया सरीर भी पेकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है शड़ रहा है अल्यान पत्नी तर्म्यंति मैं येम्प्नी कह रही है सँ अपनी तमियन्ती कह रही है ओशिव की अरातना दोनों जम्हें कि अफेरों और दमियन्ती पत्विंने अपने पती के साथ वेटकर शंकर की अरातना का इसिंग्नियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस पनद अब फिर निवे दंग करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जम जम के बोलो जरा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा जर से चलो तो जोटे के उपर लोटा हो डवल डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा पता ही नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हांत में कलशो और शिव का मूल इस्मरण श्री शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महादयों को धार चड़ाए तो यह आज तुम्यंति और नल ने नियब बना ग एक और मलमास मूमधों अधिक मास सावन के महिने में आगया संजोग ऐससा कि मलमास पूरा धी देदेदी दीदे घरे कड़े करते करते सावन के 15 दिन इदर रहे गए 15 दिन उदर रहे गए बीच में मलमास फसा था इस अधिक मास का पूरा महिना निकला अमावस्या का दिन आ गया और इदर सावन लग रहा था इदर अमावस्या पढ़ गए और दूसरे दिन सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और स करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन 33 को टी देवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पूर्ण लिए पूरा पूर्ण है कि अच्छ हचतु को वाएं बराखने तुम लोग यहां मेनपूरी मेन रहते हो और तो गिर्राची जाते हो नोग जाते हो जाते हो दरा अवावस्या व्माको लोग भंडारा चला दिन को हैं इनने कौन सी कथा सुन रखी कि अमावस्य का भगता किया कोई शिवका उपासा का किया वोगर्दानी का भगता किया कोई नरायन का भगता किया उसको कुछ खिला दो उसका मुझूटा कर दो आखिए कारण गया है है कुर्णीमा के दिन कठा कर जाना अमावस्या हुझा का एस योग है अमावस्या 2020 पूरे हो रहे हैं अमावस्या अधिक मास के 30 दिन स्रावन का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां देते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दो सो पांचो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का वापिस मत्य का प्रारम का दिन और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संतर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारव बन्ना पर जाता है के अध़ पुष्प कनेर दिखा यह पंच पुष्प शु इन पुरान की कटाबा चीह पहली है उसमें कनेर के फुल का विदर्शन कराई ब्रोड के जाधा तर लोगे यह चाता तर लोग यह कनेर का जो फूल ना रोड के बीच में लगाए देखे है कि इसको जानवर भर मी न जानवर भी नहीं है जहरी ला है कनेर का पीला पुष्ट भूल बस आज राजा नल और तम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिप जी को समझतित करने के लिए कोई पुष्ट नहीं मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का विराम है आज दूसरे दिन साव का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि अधिस को टी देवत अपना भट्टार लुटाने के लिए तैयाद है कि हमसे लोग करें तो गुरुजी आपने सिहोर की जो कावड यात्र रखी वो 16 अगस्तव को रखी जिस दिन अधिकमास का विराम है और दूसरे दिन बाप को जल चड़ेगा कनेर का खूल चड़ेगा उस दिन पाबा मेरा कुबर भंडारी कितना दे जाएगा ये किसी को नहीं मालो और जिसने जिन्दगी में एक बार कुबरेश्वर बाबा की कावड़ना भरी हो वो सुला अगस दिन गुद्वार साइद गुद्वार बढ़ना चाहिए सोला अगस दुकर सुबहा नो वजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुवेर बहटारी को 10 किलो मेटर पूर्सी और से 10 किलो मेटर की दूरी बढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए तो हाथ में सुन्दर या तो तुन तंद ये परकावड ले लो या हाथ म मालूम नहीं है कि कनेर का पुष्प चड़ दया अब उनको पुष्प ना मिला पुष्प ना मिलने पर इनों ने देखा मारगर से जाते जाते इस पुष्प पर ना पक्छी बेट रहा है ना पशू बेट रहा है ना इसको कोई खा रहा है ना कोई चान रहा है पुष्प वन करा हुवा पुष्प नीचे किस्ट गए तो गीरा तो गिरता हुवा पुष्प अशुक सुन्दरी वाली मढर्य उसे कह पिता जी, ス ने मुझे दिया है शिव करते हैं ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 21 को की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलकर जब पुन्य सिव्भणान हो गया और जो पुषकर ने धन लिया था वो पादि राज़ां नल को प्रासर उख और कि मैप फिर कीरती वान हो गया फिर वे बहुबान हो गया अप्या किसने जंक के बोलो जिरा देव दिरेव महा देव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे अधिक मास का महिना वो भी सावन्त संजोग में ज्यान नहीं आपाई अधिक मास की हमावस्या जब अधिक मास पून हो और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा कहोत ध्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कार पोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जेसा रोग हो किड़नी लीवर जेसा रोग हो सरीर में स्वरेसिस हो गया गुटने डाक्टर ने पदिया पदलना पड़ेंगे कमर दुखर ही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी चिंद़ी का तुख हो कैसा विपकश्ट हो समझ आप जितना दुख आपकी जिंदगी में नी आया होगा उससे जादा दुख तमयंति और राज अनल के जीवन में आया राज सी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर-दर भटका साप दस लिया सरीर वेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बा या से पूरी सत्था चलीगी है बेभव चले गए राज चले गया भाई ने सब को छोड़ा के रख लिया सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा है और पूर्ट नाथ के डसे से शरीद भी पिकाल हुआ है अम उसके द्यान की अत्नी तम्यंति ने कहा इस अत्नी कह रही है पत्नी दमयंति कर रही है शिव की अराधना करते हैं दोनों चलों और दमयंति पत्नी ने अपने पती के साथ बेड़कर शंकर की अराधना का इक नियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकाश बना अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाक्की के दिनों में जाओ, सारी समस्या का हल, जम जम के बोलो जरा, एक लोटा, पर सावन के महिने में, दो लोटा, गर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो, टबल, पर लोटा, कब मनझीर डबल कर देगा, कब तुमारी आयडवल कर देगा, कब तुमारी जित्ब्गी के सुप्र डवल कर देगा, पता ही न छड़ाए, पता नहीं चलोगा, और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हांक में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महाधियों को धार चड़ाए तो यहाज तो तमयंति और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम ने पड़ा कि सालो निकल गया निकलते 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 इनको ने मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे धीरे करते करते सावन के फंदरा दिन उदर अदर दिन पढ़ श्छिव के दिन पढ़ना थे भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पुन लिए पूरा पुन है अच्छा चलो तुम लोग या मेनपूरी में रहते हो तो गिराची जाते हो गोरदन कुन जाता है जाते हो आप लोग अवरखेरिये है तो वहाँ पर ओनी महां को लोग भंडारा चलाते हैं से चलाते के इन कि झ mín्द से हो आप लोग तुम यह जहते हो इंक हमाँसय के अंपर अभज्या-विक्णी आफो अदिक मास के तीस दिन पूरे हो रहे हैं दूसरे दिन सावन का महिना बापिश चालू स्रावन बापिश चालू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दो सो पानिसो रुपे बच्चों को दे जाते हैं। अदिकमास का विराम का दिन और सावन का पापिस मत्य का प्रारंव का दिन वापिस हो जाता है। जब अदिकमास विराम होगा ऋफ़ाथ सावन पापिस चलु होगा। उस दिन देतिस कोटी देवता या जगंधर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं, सब वदा देते हैं, वेभब उठेते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है, तो जिंदगी का सारा बन्ना पर जाता है एक पुष्प, कनेर देखा है, पंच पुष्प शु महाँ पुरान की कठाबाची है पहले है, उसमें कनेर के फूल का विदर्शन कराया था, ये रोड के, चादा तर लोग ये कनेर का जो फूल है रोड के बीच में लगा देते हैं, क्यों को जानवर में निकाता, पशु में जाते हैं, तर देखें किन देखें, आज बोजो तो जम के, उसको पक्री भी निकाए, पशु भी निकाए, पक्षी भी निकाए, जानवर भी निकाए, जहरीला, कनेर का पीला पुष्प, भूल बस, आज राजा नल और तम्यंती जा रहे थे, उनको भूल नहीं मिले, प्रशी देखें, आपना पढ़ भाड़ भूताने के लिए तयाद है, जो भूल बस, आज रहे हैं, तो गुरुजी, आपने सिहोर की, जो कावड यात्र रखी, वो 16 अगस्ता पो रखी, जिस दिन अधिक मास का विराम है, और दूसरे दिन बापीस सावन चालू है, कम से कम संडे को रखना था, रविवार को रखना था, तो लोग जादा आते, बहुसते, हमने का में लोगों से मतलब नहीं, हमें संजोक से मतलब है, जिस दिन बापा को जल चड़ेगा, करेर का खूल चड़ेगा, वो दिन बापा मेरा कुबर भंडारी कितना दे जाएगा, या किस और जिसने जिन्दगी में एक वार की कावड़ना भरी हो वो सोला अगस दिन गुद्वार नो वजे सीवन कमया का चल लेकर बाबा कुबर भंटारी को तस किलोमेटर पुर्सी और से तस किलोमेटर की दूरी पढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए तो हा कि याश मालूम नहीं है कि सबस्कार अब उनको पुष्प ना मिला नहीं पर मिलने पदीनों ने देखा मारगे से जाते जाते इस पुषप ना पकछी बेट रहा है ना इसको कोई खा रहा है ना कोई चान रहा है का कुष्प संभूख था जिए और उठा कर उस दमयंतीन अ महादेव को समरपित करा हुआ पुष्प नीचे गिरा तो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुनदरी वाली जगह पर जाकर डिक गया तब अशुक संदरी ने देवादी जो महादेव से आपिता जी इसने पुष्प मुझे दिया शिवकत यह पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया ता यह स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन एक जिसकोटी देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलकर जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला बड़ा सरी रोग से गर्सित शरीर नल का ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लिया था वो पापिस राजनल को प्राप्त हो गया फिर संपदावान फिर वेभववान फिर कीड़तीवान हो गया फिर कीड़तीवान हो गया फिर वेभववान हो गया अब या किसमें जंग के बोलो देव दिरेव महादेव खाली ना जातार बोई दर से तुम्हारे अधिक मास का महिना वो भी सावन्त संजोग में ते जान नहीं आपा है अधिक मास की अमावस्या जब अधिक मास और सावन का मध्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन अपिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जेसा रोब हो किड़नी लीवर जेसा रोब हो सरीर मैस्वरेसिस हो गया गुटने डाक्टर ने पढ़ दिया बदलना पड़ेंगे का मर्द भरही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी जिन्दगी का तुख हो कैसा भी कश्ट हो समझ रहा हुआ जितना तुख आपकी दर दर भटका साप दस लिया सरीर बिकार हो गया सड़ पा रहा काला पढ़ गया पत्मी की बाब की साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबाने करपा कर दी अब समझियेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चलीगी वेभू चले गया राचछ चले गया भाई मैं सब चप्त को कि ये हम तंभी दमयंति कर रहे हैं शिवक की अराधना करते हैं दोनों चनु और दमयंति पत्नी ने अपने संथ बेटकर संकर की अराधना करने किया मना लिया रोज शिवके मंदिर मैं दो लोटा जलका इस पनंदी फिर निविदांग कर एंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ, सारी समस्या का हल, जब जम के बोलो ज़रा एक लोटा, पर सावन के महिने में दो लोटा, घर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो, टवल, बेटा, डवल, कब मन्जील डवल कर देगा, कब तुमारी आय डवल कर देगा, कब तुमारी जिंदगी के सुप डवल कर देगा, पता ही नहीं खड़ाएं, पता नहीं चलेगा, और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले तो हाथ में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महाधियों को धार चड़ाए तो यहाज तो रुप तमयंति और नल ने नियब अनियद्ध टंवरे कर देखर कर देखर दोसरे दिन शावन के 15 बना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन 33 को टी देवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पुर्ण है पूरा पुर्ण है आप अच्छाचलो तुम लोग मेन पूरी रेते हो तो घृम जाते हो तो आफ़ो ते अपर अमावस्या को बंडारा चला तो जा तिकें चला अक लोग तो नहीं कहते हो कहीं अमावस्या पूर्णिमा को बंडारा क्यों चलाठे तरहां। बढ़े बढ़े घरों में और अधिक मास के तीज दिन कूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था, दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चलू, सावन बापिस चलू होना था, दोनों का जब संजोग होता है, सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है, विराम का दिन होता है, आपको कथा में भी पहले कहा, महमान तुमारे यहां रेते हैं, जब तक ब प्राइब का दिन वापिस हो जाता है जब अधिक मास पिराम होगा सावन पापिस चलू होगा उस दिन या उस दिन लुटाते हैं वेभगवार उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संतर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारा बनना पापर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है पंच पुष्प शु महाँ पुराण की कथा बाची यह पहले है उसमें कनेर के फूल का विदर्शन कराया था यह रोड के जादा तर लोग यह कनेर का जो फूल है रोड के बीच में लगा देखे हो कि जानवर भी निखा पश्रू भी निखा पक्षी निखा जहरी लाचता होता है बीले कलरका होता है लंबा काम भी कुछ नहीं आता है बस वह कनेर का फूल पुष्प भूल बस आज राजा नल और तम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिपजी को समझपिद करने के कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि 33 कोटी देवत अपना भट्डार कुताने के लिए तैयाद है कि अमसे लोग करें तो गुरुजी आपने सीहोर की जो कव अभीवार को रखना था तो लोग जादा आते हैं बहुसते हमने का में लोगों से मतलब नहीं हमें संजोक से मतलब है जिस दिन बापा को जल चड़ेगा करेर का खूल चड़ेगा उस दिन बापा मेरा कुबर भंडारी कितना दे जाएगा या किसी को नहीं मालू को तिन लो अभर ना भरी हो वो सोला अगस दिन गुद्वार चाहिए वो नो बजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुबर भंडारी को तस किलो मेंटर पूर्सी और से तस किलो मेंटर की दूरी बढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए तो हाथ में सुन्दर या तो भूलवश अनायास मालूम नहीं है कि कनेर का कुष्प चड़ दया अब उनको कुष्प ना मिला ना मिलने पर इनों ने देखा अमारगर से जाते जाते इस कुष्प पर ना पच्छी बेठ रहा है ना पशू बेठ रहा है ना इसको कोई खा रहा है ना कोई चान रहा है कु पूष्प नीचे गिर गया तो गिरता हुआ अशूक सुंदरी वाली जगह पर जाकर कर टिक गया तब आशूक सुंदरी ने देवा दिए जो महले उसे दिजिए सब देवतावने मिलका जब उन्हें दिया नलका सड़ता हुआ शरीर काला पड़ा सरी लोग से गर्सित शरीर नलका ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लिया था वह वापिस राजा नलको प्राप्त हो गया फिर संपतावाद, फिर वेभहववाद, फिर कीड़ी दिवान हो गया फिर किड़ दिवान हो गया फिर वे बहुबान हो गया अब या किसमें जंक के बोलो देवादिरेव महादेव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे अधिक मास का महिना वो विसावन्त संजोग में जान नहीं आपए अधिक मास की हमावस्या जब दिवादिक मास पूनौ और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जेसा रोग हो किड़नी लीवर जेसा रोग हो सरीर में स्वरेसी सो गया गुटने डाक्टर ने पदिया पदलना पड़ेंगे कमर दुखर ही हो तकलीप कैसी भी तकलीप कैसी भी जिन्दगी का तुक हो कैसा भी कश्ट हो समझ लाँशो जितना दुख आपकी जिन्दगी में नी आया होगा उससे जादा दुख तम्यंति और राज अनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर-दर भटका साब दस लिया सरीर वेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की से बड़ बाब की साथी होने के बाद भी पाबाने कर्पा कर दी अब समझेयेका इसके पूरी सत्ता चलीगी वह सबड़ा के रख लिया सभी पेकार है चांग कर्या मारा बिकर तब बिकत हम है मैं तर निक हरू है पत्णी दम्यंति कर रही है शिव की अराधना करते हैं दोपने हैं और दम्यंति पत्णी ने अपने पत्णी के साथ वेढ कर शंकर के अराधना के अिनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस पर अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जम के बोलो जरा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा कर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो डवल डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जितकी किस्व को डवल कर देगा पता ही है खड़ाए पता नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हांक में तलशो और शिव का मूल इस्मरण श्री शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादिद्यों महादयों को धार चड़ाए तो यहाज तो टाक अजब बना गया अब शासा भिज मलमास को अदिकद्यों के महीं जैच है कि इदर सावन लग रहा था इदर अमावस्या पढ़ गए और दूसरे दिन सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन अधिस को टीदेवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पून ने पूरा पूरी में रहते हो तो गिराची जाते हो और दन कौन जाता जाते हो आप लोग अब रखिये तो वहाँ पर आमावस्या पून निमां को लोग भंडारा चला पूर्ण शेल अब लूप तूरा दन Netzलल पूरी में पूर्ण बंडारा कर रहते हो मैं खता बंडारा करें क Normal की बड़े बड़े घरों में परहे होँ तूरन और आओ और या शान कर जाना पूनिमा ऑजन कारण City mirror कि अधिक मास के तीज दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चलू स्रावन बापिस चलू होना था दोनों का संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दोसो पांसो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का पापिस मत्य का प्रारम का दिन पापिस हो जाता है जब अधिक मास पिराम होगा सावन पापिस चलू होगा उस दिन तेतिस पोटी देवता या उच्छकंधर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं सब वदा देते हैं वेभगतेते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवाद पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारा बन्ना पर जाता है वाग पूश्प अन्च पुश्प शुमहां पुरान की कताबाची है पहला है उसमें कनेर के भूल का भी दर्शन कराया आता है यह रोड के चाधा तर लोग यह चादार का जो पूल है ना रोड के बीच में लगा जेखा आज राजा नल और तम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिपजी को समस्पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है इनको नहीं गयाद था कि अधिकमास का विराम है और दूसरे दिन बापिस सावन चालू है कम से कम संडे को रखना था रविवार को रखना था तो लोग जादा आते पहुस्ते हमने का में लोगों से मतलब नहीं हमें संजोक से मतलब है जिस दिन बापा को जल चड़ेगा करेर का खूल चड़ेगा उस दिन बापा मेरा कुबर बंडारी कितना दे जाएगा यह किसी को नहीं मालोग उतिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंदाजा नहीं है उस जो लागस दिन बुद्वार चाहिए जो लागस तो को सुबहा नो बजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुवेर भंटारी को 10 किलोमेटर पूर्सी और सिर्टस किलोमेटर की तूरी पढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए तो हाथ में सुंदर या तो क कंद्रे पकावड ले लो या हाथ में ले लो या पॉलवश अनायास मालूम नहीं है कि कंद्र का पुष्प चड़ दया अब उनको पुष्प ना मिला पुष्प ना मिलने पर इनों ने देखा मारगर से जाते जाते इस पुष्प पर ना पच्छी बेठ रहा है ना पशू तो बेठ रहा है ना इसको कोई खा रहा है ना कोई चान रहा पुष्प रेखा कनेर का कुष्प संभूख था धिता और उठा कर उस दमयंती नपने पती नट को दिया नल ने वो फुष्प देव धिद्यमाहdew को संージय गिर गया नीचे गिरा तो वो गिरता हुआ सुन्दरी ने देवादी जो महाने उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन एक इसकोर की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्प को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलकर जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला बड़ा सरी रोग से गर्शित शरीर नल का ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन ल कर दिया था वह पापिस राजन्नल को प्राप्त हो गया फिर संपतावान फिर वह वह वाण फिर कीड़तीवान हो गया अब कि अब या किसमें जम के बोलो चिरा देवतिरेव भाखाली ना जाता पोई दरसे तुम्हा अधिकमास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आपाई अधिकमास की अमावस्या जब अधिकमास और सावन का मध्यभाद समझ लेना जब बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन अपिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो किड़नी लीवर जैसा रोग हो सरीर में सरेसी तो गया गुढ़ने डाक्टर ने पढ़िया बदलना पड़ेंगे का मर्दु भर यह तकलीप केसी भी तकलिप केसी भी जिन्दगी का दुख हो कैसा विकष्ट हो समझ रहा हुआ जितने दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उतसे ज्यादा दुख तमयंतियों राज अनल के जीवन में आया राज सी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर बटका साप दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बापी साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझ येगा जिसके पास से पूरी सत्ता चली इंगा चले घया ने सब कुछ छुड़ा के रखिया चाहर के शरीर भी पेकार है क्लाप रॉब है तो अप्रूर के दसे से स्थी कंगा अब उसके ध्यान के अध्मी तमयंति ने और अध्मान करते हैं दोनों चला और दमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर शंकर के अराधन के नियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जम के बोलो जरा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा कर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो डवल कर मंजील डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जित्गी के सुपर डवल कर देगा पता ही नहीं पड़ाए पता नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले तो हाथ में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महादयों को धार चड़ाए तो यहाज तो दमयंति और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम ने पड़ा कि सालो निकल गया निकलते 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 इनको अने मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे धी पूरा महिना निकला अमावस्या का धिन अफ़िया का जनेया और दूसरे दिन सावन के पंधरा दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्तर करता है मैं अधिकमाज कि आख़िदिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो, उस दिन 32 को दीदेवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पुन लेटे हैं, पूरा पुन है अच्छय चलो, कम लोग यह मयनपूरी में रहते हो तो गिडराजी जाते हो, को व को अब लोग आवरिदन पुन को जाता हो, जाते हो आप लोग, ऑव रखे हो, तो वहां पर अमावस्य अपूनिमा को बंडारा चलाते हो, चलाते हैं चलाते अप अपश। अकरमा को पुनीमा को बंडारा क्यों चलाते हुशका कारन लर फटन कर दो केवल एक शुमाहपुराण की कथा कर रही है अमावस्या अधिक मास के 30 दिन पूरे हो रहे है अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चालू सावन बापिस चालू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दो सो पानिसो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का वापिस मत्य का प्रारम का दिन वापिस हो जाता है। जब अधिक मास पिराम होगा, सावन पापिस चालू होगा, उस दिन 33 कोटी देवता, या शकंदर्व देवता, पितर, सब उस दिन लुटाते हैं, संपदा देते हैं, वेभग देते हैं, और उस दिन भूल से भी, अगर एक कनेर का भूल संतर भगवार पर चड़ जाता है, त अंच पुष पश्यू महाँ पुरान की कठाबाची है पहले है, उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन कराया था, ये रोड के, चादा तर लोग ये कनेर का जो फूल है ना रोड के बीच में लगा देते हैं, उसको जानवर भी निकाता, पश्यू भी निकाता, पक्षी निका कनेर का फीला पुष्प भूल वस, आज राजा नल और दम्यंती जा रहे थे, उनको भूल नहीं मिले, शिप जी को समझ पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला, इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का भी राम है, आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है, इन उस दिन सीहोर की, जो कावड़ नतर रखी, वो वो 16 अगस्त को रखी, जिस दिन अधिकमास का भी राम है और दूसरे दिन रापिस सावन चलू है, कम से कम संडे को रखना ता, रभिवार को रखना ता, तो लोक जादा आथे, ब्हूसते, हम ने कामें लोकों से मतलब नहीं हमें संजोग से मतलब ले जिस दिन बाबा को जल चड़ेगा कनेर का खूल चड़ेगा उस दिन बाबा मेरा कुभर भंडारी कितना दे जाएगा या किसी तोला गस्तों को सुबहा नो बजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुएर भेटारी को 10 किलोमेटर पूर्सी और 16 किलोमेटर की दूरी पढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए तो हाथ में सुंदर जा तुछी तंदे पकावड ले लो या हाथ में ले लो पूर्डर को समझे एक कनेर का पुष्प जिल से जो ये दमयंती और नल्की कठा करेंगे भूलवश पूलवश अनायास मालूम नहीं है कि कनेर का पुष्प चड़ रहा अब उनको पुष्प ना मिला पुष्प ना मिलने पर इनोंने देखा मारगर से जाते जाते इस पु पुष्प का कनेर का पुष्प संभूक था जीना और उठाकर उस तमैयंती और पति प्प नल्को दिया नल्का पुष्प दिवदीव महादेव को संफित द्या संब धित पित करा हुआ कुष्प नेचे गिर गया नीचे गिरा तो वो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुंदरी वाली जगहपर जाकर टिख गया तब अशुक सुंदरी ने देवा दि जो महावे उसे कहा पिताजी इस divine पुष्प मुझे दिया अपन्ऩ मनुष्य को इसलिए आज तुम पुन्न दीजिए सब देवतावने मिलकर जब पुन्न दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला बड़ा सरी लोग से गर्सित शरीर नल का ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लिया था वो वापिस राजा नल को प्राप्त हो गया फिर संपदावान फिर वे दिवान हो गया फिर वे बहुबान हो गया अब दिया किसने जम क्यों देव दिरेव महादेव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे अधिक मास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आपाए अधिक मास की हमावस्या जब अधिक मास पून हो और सावन का मध्यभाग समझ लेना जरा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो किड़नी लीवर जैसा रोग हो सरीर में स्वरेसिस हो गया गुटने डाक्टर ने पढ़ दिया पदलना पड़ेंगे का मर्दुखर ही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी जिन्दगी का तुख हो कैसा भी कश्ट हो समझ रहा हुआ जितना दुख आपकी जिन्दगी में नी आया होगा उससे जादा दुख तम्यंति और राज अनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्मी चली गई पती दर-दर भटका साब दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्मी की अब समझेगा जिसके पास से पुरी सत्ता चली वेवह चले गया राज चले गया भाई ने सब कुछ चुड़ा के रख लिया सरीर भी पेकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा और पुड़ नाथ के डसे से सबीदिका अब उसके ध्यान के अध्मी दम्यंति ने कह पत्नी कह रही है पत्नी दम्यंति कह रही है शिव की अराधना करते हैं दोनों चलों और दमयन्ति पत्नी ने अपने पती के साथ वेटकर संकर किया राधनक एकनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जम जम के बोलो जरा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा घर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो डवल पर लोटा कब मन्जील डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जित्गी के सुपर डवल कर देगा पता ही है खड़ाए पता नहीं चलिए और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हाथ में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महादेव को धार चटाए दो याज दो लुँआ तमयंति और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम नहीं पड़ा कि सालो निकल गया निकलते निकलते इनको नहीं मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आ गया और दिक मास टावन के महिने में आगया संजोग ऐसा बन गया कि मन मास found पूरी दीरे dio qgres कर इस अधिक मास का पूरा महिना निकला अमावस्या का तिन आ गया और इदर सावन लग रहा था इदर अमावस्या पढ़ गए और दूसरे दिन सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस पूरा आपने एपान कि या मेन पूरी मेरे तो गिराची जाते हो को वर्दन पून जाता है जाते हो आप लुग बंडारा चलाते हैं नहीं और नहीं कहते हो कोई शंकर का भगता गया कोई शिव का फजा कभगता किया कोई नरेयन का भगता क्या उसको कुछ खिला दो योग योम Ran अधिक मास के 30 दिन पूरे हो रहे हैं, अमावस्य का दिन था, निसमें सावन का महीना बापीश चालू, स्रावन बापीश चालूं ना था, दोनों का जब संजोग होता है, सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दोसो पांसो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का पापिस मत्य का प्रारम का दिन पापिस हो जाता है जब अधिक मास पिराम होगा शावन पापिस चलू होगा उस दिन या च्छकंधर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं सम पदा देते हैं वेभब देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संतर भगवाद पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारवन्दा पर चाथा एक पुष्प कनेर देखा है अंच पुष्पिश्व महाँ पुरान की कथा बाची है पहले उसमें कनेर के फूल का विदर्शन कराया था यह रोड के चादातर लोग यह कनेर का जो फूल है ना रोड के